AS.PCS पे स्वागत है। मैं अमरजीत प्रसाद। आज है 21 June. 21 June से संबंधित जितने भी करंट अफेयर के प्रश्न बन सकते हैं उनका डिस्कशन इस सेशन में करेंगे। इस सेशन का PDF link हमारे टेलीग्राम चैनल AS.PCS पे उपलब्ध है, जिसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसके साथ ही साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज का पहला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय शरणार्थी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 20 June. अंतर्राष्ट्रीय शरणार्थी दिवस प्रत्येक वर्ष 20 June को मनाया जाता है। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग जानते हैं शरणार्थी। शरणार्थी होते क्या हैं? तो शरणार्थी ये वे लोग हैं जिन्हें अपने ही देश में हिंसा, संघर्ष, युद्ध, उत्पीड़न या प्राकृतिक आपदाओं जैसे बाढ़ या फिर भूकंप जैसी मुसीबतों के चलते असहाय, लाचार और निराश्रय होकर कहीं दूसरे देश की शरण लेने को मजबूर होना पड़ता है। तो यह जो अंतर्राष्ट्रीय शरणार्थी दिवस है, यह ऐसे ही विस्थापित लोगों के साहस, शक्ति और संकल्प को प्रतिष्ठित करने के और उनकी समस्याओं को समझने, सुलझाने के लिए प्रतिवर्ष 20 June को यह दिवस मनाया जाता है। इस बार का जो मुख्य थीम था वो था एवरी एक्शन काउंट, और विश्व शरणार्थी दिवस पहली बार 2001 में मनाया गया था। इसका प्रस्ताव जो है वो संयुक्त राष्ट्र महासभा दिसंबर 2000 में पारित किया था। तब से 2001 से यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। प्रश्न संख्या 2, किस राज्य की सरकार बंदर पार्क यानी मंकी पार्क बनाने की योजना बना रही है? मंकी पार्क कर्नाटक सरकार, ठीक है। तो कर्नाटक के शरावती पश्च जल क्षेत्र यानी शरावती बैक वाटर्स रीजन के निर्जन द्वीपों पर बंदर पार्क बनाने की योजना बनाई जा रही है। यहाँ पे बता दें कि यह पार्क बनाने का मुख्य कारण था कि पिछले कुछ दिनों पहले कर्नाटक के मलाड क्षेत्र में बंदरों द्वारा कृषि एवं बागवानी फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया था, जिससे कई किसान संगठन ने यह मांग की थी कि राज्य सरकार इस समस्या का निदान करे। तो उसी के तहत जो है वो कर्नाटक सरकार बंदर पार्क बनाने की योजना बनाए। इसके लिए 2020-21 में राज्य सरकार के बजट में 6.25 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया, परंतु विज्ञान विदों यानी पर्यावरण विदों के द्वारा इसका विरोध किया जा रहा है। उनका तर्क यह है कि इस द्वीप में वनस्पतिक दृष्टि से यह जैव विविधता से समृद्ध है। यदि यहाँ पे बंदरों के पुनर्स्थापित किया गया तो यह परिस्थिति असंतुलित पैदा कर सकता है, ठीक है। तो इस कारण जो पर्यावरणविद है वो इसका विरोध कर रहे हैं। प्रश्न संख्या 3, राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान, इसे NIPFP कहा जाता है, कि नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान के नए चेयरमैन उर्जित पटेल को बनाया गया है। ठीक है, ये जो है वो 22 June से अपना पदभार ग्रहण करेंगे। इससे पहले इस संस्था के चेयरमैन विजय केलकर थे। इनके सेवानिवृत्त होने के बाद उर्जित पटेल को बनाया गया है। ये 4 वर्षों के लिए इसके चेयरमैन बने रहेंगे। यहाँ पे राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान के बारे में बता दें कि यह एक स्वायत्त निकाय है जो कि यह जो है वो पूर्ववर्ती योजना आयोग और कई राज्य सरकारों द्वारा संयुक्त रूप से स्थापित की गई है, जो कि वित्त मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। यह एक स्वतंत्र गैर सरकारी निकाय है और केंद्र सरकार के साथ साथ राज्यों को सलाह देते हुए सार्वजनिक नीति में अनुसंधान करता है। इसका यानी NIPFP की गवर्निंग काउंसिल, जिसमें कि राजस्व सचिव, आर्थिक मामलों के सचिव और केंद्रीय वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार शामिल होते हैं। अब यहाँ पे उर्जित पटेल के बारे में बता दें, उर्जित पटेल RBI के गवर्नर रह चुके हैं। इनको 2016 में RBI के गवर्नर बनाया गया था, जब रघुराम राजन ने अपने पद को छोड़ा था। ठीक है, उसके बाद उर्जित पटेल को बनाया गया और वर्तमान में RBI के जो गवर्नर है वो शक्तिकांत दास हैं। प्रश्न संख्या 4, ब्रिटिश पेट्रोलियम ने कहाँ ग्लोबल बिजनेस सर्विस सेंटर खोलने की घोषणा की है? ग्लोबल बिजनेस सर्विस सेंटर इसे पुणे में खोलने की घोषणा ब्रिटिश पेट्रोलियम ने की है। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि ब्रिटिश पेट्रोलियम, ठीक है, तो यह जो केंद्र खोला जाएगा यह जनवरी 2021 से शुरू करने की घोषणा की गई है। यह विश्व भर में ब्रिटिश पेट्रोलियम के उद्यमों को व्यावसायिक प्रसंस्करण और उन्नत विश्लेषण क्षमता प्रदान करेगी। प्रश्न संख्या 5, कहाँ एयर वेंटी नामक ऐप लॉन्च किया गया है? एयर वेंटी मुंबई में लॉन्च किया गया है। मुंबई में ICU bed और वेंटिलेटर की जानकारी हेतु एयर वेंटी नामक ऐप लॉन्च किया गया है। यह मुंबई के किसी भी अस्पताल के ICU bed और वेंटिलेटर की जानकारी लोग अपने मोबाइल ऐप के द्वारा जान सकते हैं। ठीक है, मुंबई यह महाराष्ट्र की राजधानी है। यहाँ पे कोलकाता, मुंबई, दिल्ली और चेन्नई की बात करें तो कोलकाता, मुंबई, दिल्ली और चेन्नई ये चार महानगरें हैं जहां से कि स्वर्णिम चतुर्भुज सड़क गुजरती है। प्रश्न संख्या 6, निर्देशक के.आर. सच्चिदानंद, जिनका हाल ही में निधन हो गया, इन्होंने किस फिल्म से निर्देशन के क्षेत्र में कदम रखा था? आर सच्चिदानंद, इनका वर्तमान में ही निधन हो गया है। इन्होंने निर्देशन के क्षेत्र में अनारकली फिल्म से रखा था। ठीक है, तो पहला फिल्म अनारकली का निर्देशन इन्होंने किया था। इसके साथ ही साथ इन्होंने अन्य जो फिल्म का निर्देशन किया उसमें Chettiar, driving licence, circle towns था। ठीक है, यहाँ पे बता दें कि वर्तमान में जो फिल्म इंडस्ट्री है उनसे बहुत सारे दिग्गज लोगों का निधन हुआ है, जिसमें कि इमरान खान यानी लॉकडाउन के बाद का हम लोग डाटा देखते हैं तो यानी मार्च के बाद से अब तक जो फिल्म इंडस्ट्री के दिग्गज का निधन हुआ है उनमें इमरान खान, ऋषि कपूर, वाजिद खान, सुशांत सिंह राजपूत। वहीं साउथ फिल्मों के स्टार की बात करें तो उनमें चिरंजीवी सरजा और सच्चिदानंद, के.आर. सच्चिदानंद शामिल हैं। प्रश्न संख्या 7, world star Shahjahan online international chess championship 2020 किसने जीती? World star Sharjah online international chess championship 2020 Shakhriyar Mamedyarov ने जीता है। ठीक है, वही उप विजेता भारत के शतरंज खिलाड़ी हरिकृष्ण पेताला बने। ठीक है, तो जो चैंपियन रहे वो शेखरियार रहे, जबकि पेंताला उप चैंपियन रहे। प्रश्न संख्या 8, गरीब कल्याण रोजगार अभियान में कितने राज्यों को शामिल किया गया है? तो गरीब कल्याण रोजगार अभियान में कुल 6 राज्यों को शामिल किया गया है। बता दें कि आज ही के दिन यानी 20 June 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देश के गांवों में आजीविका के अवसरों को बढ़ाने के लिए गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत करेंगे। यह वैसे लोगों के लिए जो प्रवासी, जो कि कोविड-19 के कारण जो दूसरे राज्यों में जो लोग गए हुए थे उनके स्वतः अपने गांव में लौटने वाले लोगों के लिए यह योजना लाई गई है। यह अभियान बिहार के खगड़िया जिले के, याद रखना है, बिहार के खगड़िया जिले के ग्राम तेलिहार ब्लॉक बेलदौर से लॉन्च किया जाएगा। इसमें जो 6 राज्यों को शामिल किया गया है उसमें बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा है। इनके कुल 116 जिलों में यह अभियान 125 दिन मिशन मोड में चलाया जाएगा। यानी इस अभियान के तहत 125 दिन का कार्य दिया जाएगा। इस अभियान के तहत 50,000 करोड़ रुपए के सार्वजनिक कार्य कराए जाएंगे। इसके तहत 25 कार्य कराए जाएंगे। इसके अलावा इस अभियान के तहत रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के साथ ही अस्थायी बुनियादी ढांचा तैयार भी किया जाएगा। इस अभियान में 12 विभिन्न मंत्रालयों और विभागों को शामिल किया गया है, जिसमें कि ग्रामीण विकास, पंचायती राज, सड़क परिवहन, राज्य मार्ग, खान, पेयजल और स्वच्छता, पर्यावरण, रेलवे, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, नवी और नवीकरणीय ऊर्जा, सीमा सड़क, दूरसंचार और कृषि का एक समग्र प्रयास होगा। प्रश्न संख्या 9, गरीब कल्याण योजना अभियान में झारखंड के कितने जिलों को शामिल किया गया है? ठीक है, तो झारखंड के कुल 3 जिलों को शामिल किया गया है। जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा कि गरीब कल्याण योजना जिसकी शुरुआत जो की जा रही है वो 20 June को की जा रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। और यह जो लॉन्च किया जाएगा वो खगड़िया जिले के ग्राम तेलिहार से किया जाएगा, तेलिहार ब्लॉक से। और इसमें 6 राज्य जिसमें कि झारखंड भी शामिल है, यहाँ पे इस अभियान को चालू किया गया है। तो झारखंड के अंतर्गत जो है वो 3 जिलों को शामिल किया गया है। अगर हम लोग देखें तो फिलहाल इसे देश के कुल 116 जिले शामिल किए गए हैं, जिसमें कि झारखंड के 3 जिले गिरिडीह, हजारीबाग और गोड्डा को शामिल किया गया है। अब इन्हें शामिल करने का उद्देश्य क्या है, तो ये वैसे जिले हैं, ठीक है, ये जो 3 जिले हैं वो ऐसे जिले हैं जहां लॉकडाउन के बाद 25,000 से ज़्यादा प्रवासी मजदूर लौटे हैं। इसके तहत प्रवासी मजदूरों को 125 दिन का काम दिया जाएगा, जैसा कि हम लोगों ने देखा, और इसमें 25 तरह के काम कराए जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे गिरिडीह, ये जान लेना बहुत जरूरी है कि लॉकडाउन के बाद झारखंड के 24 जिलों में सबसे ज़्यादा जो प्रवासी मजदूर लौटे हैं वो गिरिडीह जिले में लौटे हैं। उसके बाद स्थान आता है हजारीबाग और गोड्डा का। इसी कारण इन 3 जिलों को पहले फेज में गरीब कल्याण योजना अभियान के तहत जोड़ा गया है।
तो ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। इसके लिए आपको हाई AS.PCS पे इस नंबर पे मैसेज करना होगा। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों तक शेयर करें। Thank you watching for this video.